Hello दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल TAIYARI JEET में। आज हम देखने वाले हैं अर्धवार्षिक आंकलन 2022-23 प्रोजेक्ट कार्य कक्षा 8 के विषय संस्कृत का हल। यदि आपने पिछले वाले वीडियो नहीं देखे हैं कक्षा 8 के प्रोजेक्ट कार्य के हल, तो आपको यहाँ पर वीडियो के लास्ट में वीडियो मिल जाएंगे, उन पर क्लिक करके आप सभी वीडियो को देख सकते हैं। उन वाले वीडियो में हमने क्या-क्या यहाँ पर हिंदी का, हिंदी के वीडियो हल कराए हुए हैं, गणित के करवाए हुए हैं और अंग्रेजी का यहाँ पर सोल्यूशन दिया गया है और विज्ञान का। तो यहाँ पर चार सब्जेक्ट के यहाँ पर हल मिल जाएंगे। ये पांचवा हमारा वीडियो हो जाएगा। तो यदि आपने पिछले वाले वीडियो नहीं देखे हैं तो वीडियो के लास्ट में आप यहाँ पर जाकर लिख सकते हैं और देख सकते हैं। यहाँ पर जो आंसर मिल रहे हैं आपको पूरे हंड्रेड परसेंट रियल होने वाले हैं, तो अच्छे से आपको लिख लेना है। तो यहाँ पर आपको इसके प्रोजेक्ट कार्य के बीस नंबर मिलने वाले हैं, तो बीस में से बीस आएंगे आपके, यदि आप ये देख के जाते हैं, लिखते हैं। इसके बाद हमारा समय दिया गया है एक सप्ताह है, तो आप एक सप्ताह में इसे कंप्लीट कर लेंगे। इसमें क्या दिया गया है देखिए ढंग से। प्रोजेक्ट कार्य के लिए बच्चों को एक सप्ताह समय दें। बच्चों को प्रोजेक्ट कार्य के लिए यहाँ पर बनाने के लिए आपको खोज संबंधी यहाँ पर प्रेरित करना है, ये टीचरों के लिए है। प्रोजेक्ट कार्य के लिए शिक्षक बच्चों को आवश्यक निर्देश दें। बच्चों को प्रोजेक्ट कार्य कर बनाने के बाद कक्षा में प्रस्तुतिकरण के लिए भी कहें। प्रोजेक्ट कार्य व्यक्तिगत या सामूहिक रूप से दें और यहाँ पर जो प्रोजेक्ट कार्य है उसे सरल एवं व्यवस-, व्यवहारिक होना चाहिए। तो इसमें देखिए क्या लिखा है, हमारा संस्कृत दिया गया है। तो संस्कृत में आपके दो क्वेश्चन दिए गए हैं, ये दस दस नंबर के आपके होने वाले हैं, ठीक है। तो बीस नंबर टोटल हो जाएंगे। तो पहला हमारा संस्कृत शब्द, संस्कृत दिवस के बारे में पांच वाक्य लिखने हैं संस्कृत में। कालिदास जयंती के बारे में आपको ब-, पांच वाक्य यहाँ पर लिखना है। तो देखिए किस प्रकार से आप लिखेंगे। तो यहाँ पर ये पहला लिखा हुआ हमारा, तो इसे पढ़ लेते हैं। तो ये हमारा संस्कृत विषय का है, संस्कृत विषय का है, पहला क्वेश्चन का आंसर है, इसको देखेंगे। ये हमारा किसके ऊपर है, संस्कृत दिवस के ऊपर है। तो देखिए पहला लिखा हुआ है, संस्कृत भाषा अस्माकं देशस्य प्राचीनतम, प्राचीन, यहाँ पर प्राचीनतम, यहाँ पर ये डंडा लिखा हुआ है, प्राचीनतम भाषा अस्ति, यानी संस्कृत भाषा हमारी सबसे पुरानी भाषा है। तो इसका समझ लीजिए फ्रेंड, ये दिवस क्यों मनाया जाता है, जो हमारे यहाँ पर लिखा हुआ है, जो आपका संस्कृत दिवस मनाया जाता है, संस्कृत, ठीक है, संस्कृत दिवस मनाया जाता है, वो क्यों मनाया जाता है, ये संस्कृत लिखा है, इसके बाद में मतलब दिवस, संस्कृत दिवस क्यों मनाया जाता है। तो देखिए संस्कृत दिवस क्यों मनाया जाता है, क्योंकि हमारी जो सबसे प्राचीनतम भाषा थी संस्कृत, उसको आगे चलाने के लिए कि कोई भी उसे भूल ना जाए कि संस्कृत के नाम की भी कोई भाषा थी, क्योंकि ये संस्कृत केवल हमारे भारत में ही यहाँ पर उपलब्ध है और दूसरे देशों में संस्कृत भाषा का कोई अस्तित्व नहीं है। जबकि हमारी जो मूल भाषा हिंदी है उसका जन्म भी इसी भाषा से आपका माना जाता है, संस्कृत भाषा से ही। और जो हमारे प्राचीनतम ग्रंथ हैं वो भी संस्कृत में रचे गए हैं। तो इसको बचाए रखने के लिए यहाँ पर जो संस्कृत डे होता है, यानी संस्कृत भाषा का दिवस, उसे हम मनाते हैं, इसीलिए ये संस्कृत दिवस मनाया जाता है। तो आशा है कि आपको समझ में आ गया होगा। इसके बारे में पॉइंट लिखने तो देखिए यहाँ पर पहला पॉइंट, संस्कृत भाषा अस्माकं देशस्य प्राचीनतम भाषा पहले का। दूसरा है हमारा संस्कृत दिवस, संस्कृत दिवसस्य दिवस्य दिवसस्य प्रतिवर्षः।
श्रवण पूर्णिमा दिवसे संस्कृत दिवसम दिवसः संपूर्ण देशे मनायते। ठीक है, तो यहाँ पर मतलब कि आपका यहाँ पर क्या हो जाएगा, संस्कृत दिवस प्रतिवर्ष श्रावण पूर्णिमा के दिन संस्कृत दिवस संपूर्ण देश में मनाया जाता है। इसके बाद तीसरा पॉइंट हमारा होगा, यहाँ पर तीसरा लिखेंगे, सर्वे प्राचीनतम प्राचीन ग्रंथा चत्वारः वेदस संस्कृत भाषायामेव सन्ति। मतलब कि हमारे जो सबसे पुराने वेद हैं सभी, और जो चार यहाँ पर सभी ग्रंथ हैं, यानी यहाँ पर सर्वे प्राचीन ग्रंथ, यानी सभी जो प्राचीन ग्रंथ हैं हमारे, और चारों जो वेद लिखे गए हैं वो हमारे संस्कृत भाषा में लिखे गए हैं। इसके बाद चौथा हो जाएगा, संस्कृत भाषा भारत राष्ट्रस्य एकतया आधार अस्ति, यानी हमारे राष्ट्र को एक रखने वाली भाषा के रूप में संस्कृत भाषा को माना जाता है। इसके बाद जो हमारे यहाँ पर व्याकरणम पूर्णतया तर्क सम्मतम सुनिश्चितम चा अस्ति, यानी संस्कृत या आपके यहाँ पर जो व्याकरण है, जो व्याकरण का निर्माण है वो संस्कृत भाषा में ही पहले सबसे पहले किया गया था। तो उसी से ये तर्क निकालते हुए हमारी जो हिंदी भाषा या इंग्लिश की जो इंग्लिश है, ग्रामर है, वो आपका इसका जन्म हुआ है। आशा है कि आपको अच्छे समझ में आया होगा, आपने अच्छे से नोट डाउन इसे किया होगा। इसके बाद हमारा जो अगला क्वेश्चन था तो उसको लिखना है, किसको लिखना है, ये सेकंड था हमारा। देखो क्वेश्चन, इसमें क्या लिखना है, महाकवि कालिदास के ऊपर आपको पांच वाक्य लिखने थे। तो आपने इसमें तो पांच वाक्य लिख लिए थे पिछले वाले में, देख लीजिए अच्छे से दिखा देते हैं। तो ये रहे हमारे पांच वाक्य, अच्छे से लिख लीजिए इनको। सेकंड क्वेश्चन हमारा ये रहा, इसमें हमें क्या लिखना है, कवि कालिदास के ऊपर आपको सेकंड में पांच पॉइंट लिखने हैं। तो देखिए क्या लिखा है हमारा, पहला पॉइंट पढ़ते हैं। महा, यहाँ पर लिखना है महाकवि कालिदासः मम प्रियः कवि अस्ति, मतलब कि महाकवि कालिदास मेरे प्रिय कवि हैं, इसका अर्थ हो जाएगा। ठीक है, इसके बाद दूसरा लिखा हुआ हमारा, तो दूसरा लिखेंगे, इसका आंसर लिखेंगे सेकंड डालेंगे पॉइंट, तो यहाँ पर सेकंड डालेंगे, फिर लिखेंगे सा संस्कृत भाषायाः श्रेष्ठतम कविः अस्ति, यानी कालिदास जी संस्कृत भाषा के एक श्रेष्ठ कवि हैं। ठीक है, अभी तक भी माने जाते हैं उन्हें। इसके बाद तीसरा पॉइंट देखेंगे क्या लिखा हुआ है, यहाँ पर लिखा है यादृशः रस प्रवाह कालिदासस्य काव्येषु विद्यते तादृशः अन्यत्र नास्ति, मतलब कि जिस प्रकार का रस प्रवाह है, यानी रस यानी पढ़ने पर आनंद जो कालिदास जी के काव्यों में मिलता है, उस प्रकार का रस या फिर पढ़ने में आनंद किसी भी रस का नहीं मिलता है किसी दूसरे जो कवि होते हैं उनके द्वारा लिखे गए यहाँ पर कवियों द्वारा। यानी जिस प्रकार से इनकी कहानी पढ़ने में आनंद आता है उस प्रकार का आनंद किसी अन्य कवि की कविताओं को पढ़ने से नहीं आता है। इसके बाद अगला है हमारा चौथा पॉइंट, तो यहाँ पर चौथा ये लिखा हुआ है, चौथा देखेंगे।
सा कवि कुल शिरोमणि अस्ति, यानी यह कवि जो हैं हमारे तो उसे किस नाम से जानते हैं? कुल शिरोमणि के नाम से भी जानते हैं। इसके बाद हमारा लास्ट यहाँ पर पॉइंट हो जाएगा, क्या लिखा हुआ है? अनुमीयते अनुमीयते यतस्य जन्मभूमि उज्जैनी अस्ति, यानी अनुमान लगाया जाता है कि इनकी जो जन्मभूमि है यानी इनका जन्म है जो उज्जैन में हुआ था। ये हमारा हो जाएगा। आशा है कि आपने अच्छे से देखा होगा, तो एक बार और दिखा देते हैं अच्छे से, इनको नोट डाउन कर लीजिएगा। तो यहाँ पर देखिए ये रहा हमारा क्वेश्चन नंबर, यहाँ पर फर्स्ट यहाँ पर देखेंगे तो ये कालिदास लिखेंगे ऊपर, और यहाँ पर ये पॉइंटों को आपको अच्छे से नोट डाउन कर लेना है। यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है, अच्छे से देख लीजिए। यहाँ पर पहला क्वेश्चन भी मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ अच्छे से। ये रहा पहला क्वेश्चन, ठीक है, और इसके बाद ये रहा हमारा सेकंड क्वेश्चन का आंसर। आशा है कि आपने अच्छे से नोट डाउन किया होगा। यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ जो बेल आइकन है उसे ऑन कर लीजिए। और यदि आपने पिछले वाले वीडियो नहीं देखे हैं तो यहाँ पर डिस्प्ले पर आपको यहाँ पर हिंदी, अंग्रेजी, गणित, विज्ञान का यहाँ पर आपको हल दिख रहा होगा स्क्रीन पर, तो आप इन पर क्लिक करके पिछले वाले वीडियो का हल भी आप लिख सकते हैं जो आपने नहीं देखे हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। आप ऐसे ही आगे बढ़ते रहिएगा और आप अपने जीवन में सफलता प्राप्त करते रहिएगा, ताकि आपके जो परिवार वाले हैं वो आपसे यहाँ पर खुश रहें। तो मिलते हैं अगले वाले वीडियो को लेकर बहुत जल्द, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।